हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं हूं leena, आप देख रहे हैं स्मॉल इंडियन लाइफ studio. और आज दिन है ये छोटी दिवाली का। और देखिए छोटी दिवाली वाले दिन भी कितना काम मेरे लिए बढ़ा हुआ है। एक्चुअली क्या हुआ था कि मैंने एक almirah ऑर्डर दी थी बनवाने के लिए, क्योंकि वैसे मैं घर पे बनवाने का सोच रही थी कि मेरा मन था मैं घर पे कारपेंटर बुला के बनवाऊँ, और लेकिन क्या हुआ ना, बस थोड़ा सा पोपट सा हो गया उस चीज़ का, आपको बताती हूँ आगे। तो अभी ये मेघा यहाँ दिए लगा रही है। तो छोटी दिवाली और धनतेरस एक साथ ही थी, तो इसलिए मैंने एक ही दिन धनतेरस और छोटी दिवाली मनाई है। किसी किसी ने तो धनतेरस पहले भी मनाया है और फिर छोटी दिवाली मनाई है, बट मैंने सेम डे ही किया था। और यहाँ पे अभी मैं चाय बना लूँगी, क्योंकि वो भैया आए हुए थे जो फिक्स कर रहे थे ना almirah, तो वो भैया आए हुए थे, उनके लिए भी चाय बनाना था। और मेरा भी मन था, मैं ऑफिस से आई थी कि चल चाय पी लूँ, थोड़ी सी ना थकान सी हो रही थी, बहुत महसूस हो रही थी थकान सी। तो यहाँ पे अभी वो भैया almirah जो है वो ओपन कर रहे थे। एक्चुअली क्या हुआ था, मैंने almirah बनने के लिए दी थी बहुत टाइम पहले से। पहले मैंने सोचा था कि खुद बनवाऊंगी घर पे, बट उन्होंने मना कर दिया कि घर पे स्पेस नहीं है बिल्कुल भी, कि काम कैसे कर पाएंगे हम। तो इसलिए फिर मुझे लगा कि ठीक है, जैसे वो कह रहे हैं तो वैसा मुझे मान लेना चाहिए। तो उन्होंने वहीं से ना almirah को बना के भेजा और बोला कि आपके उधर खोल के ना इसको फिक्स कर देंगे और जो चार्जेस हैं अलग लगेंगे उसके। तो अब मुझे लगा कि क्या कर सकते हैं, वही बात है ना, मरता क्या ना करता वाला सीन हो जाता है अगर कुछ ऐसी सिचुएशन होती है तो। तो यहाँ पे क्या हुआ था, जगह थोड़ी सी छोटी पड़ रही थी almirah के लिए, तो मुझे ना बेड को घुमाना पड़ गया। तीन से चार इंच का ही फ़र्क था उनके जो साइज़ नापने में। तो मुझे लगा कि कोई नहीं, बेड जो होता है ना उसके जो ये बोर्ड होते हैं फ्रंट और बैक का, उसमें ना तीन तीन चार चार इंच का जो है एक्स्ट्रा स्पेस वो लेता है। तो इसलिए मुझे लगा ऐसे घुमा देती हूँ तो तीन चार इंच का फ़र्क तो कम से कम पड़ ही जाएगा, एटलीस्ट मेरी almirah तो फिक्स हो ही जाएगी। तो क्या हुआ था, यहाँ पे ये बेड को हमने ना सेट कर दिया था इस तरीके से, और almirah ओपन भैया ने नीचे ही कर ली, क्योंकि वो ऊपर तो मेरे आ ही नहीं सकती थी। बनी बनाई भी अगर चढ़ाते तो भी ना टूटने का डर रहता है। एक्चुअली जो बाहर का जो होती है ना ये रेलिंग होती है, यहाँ से almirah को जो है ना बांध के खींचने में तो बड़ी गड़बड़ सी हो जाती है। तो देखिए ये क्या मस्ती चल रही है यहाँ पे। ये इन्होंने ना ये जो मैं लेके आई थी पंपकिन, इसका तो है ना इन्होंने बस क्या ही बना के रख दिया है। बस बच्चों ने ना इधर उठा के फेंकेंगे, उधर उठा के फेंकेंगे कि पंपकिन है ये, <laughs> मतलब क्वेश्चन नहीं है, ये पंपकिन है, पंपकिन की तरह इसके साथ खेल रहे हैं बस, और कुछ नहीं।
यहाँ पे ये almirah भैया फिक्स कर रहे थे। तो क्या हुआ था, मैंने almirah बनने दी थी दिवाली से काफ़ी दिन पहले, तो बन के आई, लेकिन जो डिज़ाइन ये आनी थी almirah दिवाली से तीन या चार दिन पहले, मतलब फ्राइडे को ये almirah आनी थी बन के और फ्राइडे को लग जानी थी। लेकिन क्या हुआ, उन भैया को जहाँ पे बनने के लिए दी थी, कुछ वहाँ कंफ्यूजन हो गया, जो गोडाउन में बनती है ना, वहाँ पे कुछ कंफ्यूजन हुआ और जो उन्होंने डिज़ाइन बना दिया ना, बिल्कुल ही डिफरेंट बना दिया। मतलब जैसा मैंने बताया था उसके तो टोटली अपोजिट सा ही उन्होंने कुछ बना के रख दिया था। तो अब मूड बड़ा ख़राब हो गया कि क्या करूँ, मुझे तो ये डिज़ाइन चाहिए ही नहीं। मैं बहुत मतलब अपसेट हो गई वहाँ पे, तो गुस्से में वहाँ से आ गई। तो उन भैया का कॉल आया फिर मेरे पास जो है सैटरडे को कि मेरे पास एक almirah और ऑर्डर पे बन रही है, तो वो बहुत अच्छा डिज़ाइन जैसा आपको चाहिए वैसा डिज़ाइन है, बट कलर का थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। इसमें जो है ब्राउन टोन है अंदर, मुझे अंदर थोड़ा सा ना लाइट शेड चाहिए था, बट मुझे लगा ठीक है, अब मेरे पास कपड़े रखने की जगह नहीं थी तो मैं क्या करती, बस मजबूरी थी मेरी, तो मुझे बस इसी को ही एग्री होना पड़ा। कहते हैं ना, जब आपके पास मजबूरी हो जाती है ना, सिचुएशन ऐसी हो जाती है कि क्या करोगे। मतलब मेरे कपड़े ना, आप बिलीव नहीं करेंगे, ऐसे ही बाहर सोफे पे रखे हैं, क्योंकि ना मेरे पास रखने की कपड़े जगह ही नहीं है। एक almirah है छोटी जिसमें दोनों मेरे हस्बैंड के और मेरे बेटे के कपड़े ही आते हैं, और मेरी बेटी के और मेरे कपड़े रखने की तो जगह ही नहीं थी ना, तो मुझे लगा कि चलो मुझे ले ही लेना चाहिए। तो चलिए मैं ऑर्गेनाइजेशन भी आपके साथ इसी में ही शेयर कर रही हूँ। मैं बनाऊँगी एक ऑर्गेनाइज़र जो कि आ, मैं आप बिलीव नहीं करेंगे, ये वेस्ट मेरी बैंगल्स पड़ी हुई थी, यहाँ मैं बैंगल्स का डब्बा लेके बैठ गई थी और ये देखिए ये मैंने dupatta रखने के लिए ऑर्गेनाइज़र बनाया था। क्या होता है ना, कई बार हमेशा मेरे साथ ऐसा होता है कि दुपट्टे मेरे बहुत गिरते हैं। अगर मैं ऐसे हैंगर में भी लगा दूंगी तो भी गिरते हैं, और अगर वैसे रख दूंगी फोल्ड करके तो भी गिरते हैं। तो मुझे लगा कि मुझे कुछ ऐसा करना चाहिए जिससे आ, मेरे दुपट्टे ना गिरे नहीं बार बार। मतलब अगर जैसे हम कोई भी कपड़ा निकाल रहे हैं, एक dupatta निकाल रहे हैं, दूसरा dupatta गिरना नहीं चाहिए, तो कुछ ऐसा करूं। तो मुझे लगा चलिए मेरे पास ये हैंगर तो है ही, और ये जो है बैंगल्स भी मेरे पास मेटल वाली थी, वो वेस्ट ही पड़ी हुई थी, तो मुझे लगा चलो मैं ऐसा ही कुछ करके ट्राई करती हूँ। बट मेरा ये तरीका, जो मेरे ये टेक्निक है, वो काम कर गई। दुपट्टे बहुत ही अच्छे से इसमें लग गए। एक हैंगर में छः दुपट्टे आ गए और दो हैंगर मैंने ऐसे बना लिए, बारह दुपट्टे मेरे आ गए इसके अंदर। और दो तीन तो हम ऐसे भी लगा सकते हैं ऊपर से ही, जो हमारे डेली ज़्यादातर हमारे यूज़ में जो आते हैं उसे।
तो बहुत ज़्यादा जो हैवी वाले दुपट्टे होते हैं वो तो इसमें नहीं आ पाएंगे, क्योंकि जो चूड़ी का साइज़ है वो बहुत छोटा था, तो इसलिए ऐसे करके ये रख दिए। और बहुत सीधे हैं, ऐसा भी नहीं कि कोई इसमें सिलवटें आ जाएंगी या कुछ ऐसा हो जाएगा, नहीं, बहुत अच्छे से इसमें सेट हुए हैं। बाकी मैं इस जिस तरह से ये ऑर्गेनाइज़ करती हूँ ना कपड़े, आज मैं आपके साथ वो शेयर कर रही हूँ। मेरे पास एक्चुअली आपने देखा होगा एक लोहे की almirah है, उसमें एक्चुअली जगह ही नहीं थी कपड़े रखने की। हम चारों के कपड़े पहले उसमें मैंने बस ठूस ही रखे थे। मान लीजिए अब एक almirah में चार जनों के कपड़े तो ठूस नहीं पड़ते हैं, मतलब ऐसे अच्छे से सेट नहीं हो पाते, तो फिर वो मुझे जैसे लगता था मैं वैसे रख दिया करती थी। तो अब मुझे लगा चलिए अब चीज़ आ ही गई है तो क्यों ना उसे बहुत अच्छे से ही सजा के संवार के रखा जाए। तो किसे नहीं अच्छा लगता ना, अच्छे से रहना सबको ही पसंद है। सभी चाहते हैं कि हम बहुत अच्छे तरीके से रहें, हमारी हर एक चीज़ बहुत अच्छे से रहे, क्योंकि बहुत एक्सपेंसिव हर चीज़ आती है। कपड़े भी कौन सा कोई सस्ते आते हैं, बहुत महंगा पड़ जाता है एक कपड़ा भी। अगर एक आप सूट भी बनवाएंगे ना तो भी वो इतना कॉस्टली पड़ जाता है। कपड़ा लेना, dupatta लेना, उसकी स्टिचिंग भरना है, अगर खुद सिलने वाला हो तो भी बंदा कपड़े का तो अच्छा खासा कॉस्ट लग ही जाता है ना, मेहनत भी लग ही जाती है। तो ऐसे ऐसे रखने से कपड़े इधर उधर पड़े रहने से कपड़े ख़राब भी हो जाते हैं। तो इसलिए <laughs> मुझे लगा अब जब चीज़ आई गई है तो मैं क्यों ना उसे अच्छे से ही सजा के संवार के ही रख दूँ। तो मेरे पास ये बास्केट तो मैंने ले ही रखी थी। क्या होता था पहले इन बास्केट्स में मैं रखती तो थी कपड़े, लेकिन है ना मेरे पास जगह ना होने के कारण मैं दूसरी तरह से फ़ोल्ड करके रखती थी कि इसके अंदर ऊपर तक मैं अच्छे से तह लगा के रख सकूं। लेकिन अभी मैंने ना बहुत अच्छे सिस्टमेटिक टाइप से एक एक चीज़ को ना सेट कर दिया है। मतलब ये almirah जो है ये फोर इंटू सेवन फीट की है, मतलब इसकी सात फीट तो लंबाई है और चार फीट इसकी चौड़ाई है। एक बड़ा सेक्शन है वो मैंने अपने लिए रखा है, एक जो छोटा सेक्शन है उसमें मेघा का सारा सामान आ गया है। क्योंकि हम लोगों के तो बहुत तरह के कपड़े होते हैं, इंडियन वियर भी होते हैं, थोड़े बहुत वेस्टर्न भी होते हैं, साड़ीज़ भी होती हैं। बच्चों के क्या हैं, जो टीनेजर गर्ल्स हैं वो तो ज़्यादातर मतलब जीन्स टॉप ही पसंद करती हैं पहनना, उनके पास ज़्यादा और तरह के कपड़े नहीं होते। और मेघा के पास अगर हैं भी थोड़े बहुत हैवी तो वो मैं पैकेट्स में डाल के रखती हूँ। वो मैं आपके साथ अभी शेयर करूँगी कि मैं किस तरह से अपने बाहर अंदर के कपड़े रखती हूँ। तो मैंने बड़े अच्छे ही तरीके से सारी चीज़ें सेट कर दी थी, सारे कपड़ों को एक ऐसे तरीके से लगा दिया जिससे कि मुझे इजी हो जाए। जैसे कि मैंने आप देख रहे हैं कॉर्नर पे जो मैंने अपने जो हैवी हैवी से कुर्ते होते हैं वो लगा दिए हैं, एक में सारे कॉटन के लगा दिए हैं, एक में जॉर्जेट के लगा दिए हैं, एक में अपनी ड्रेसेस टाइप कुछ लगा दिए हैं। और ये दुपट्टे सबसे कॉर्नर पे देख सकते हैं कितना ज़रा से स्पेस में दुपट्टे सारे सेट हो गए हैं। और जो ये बास्केट थी ना, इसके अंदर सारी बॉटम वियर मैंने फिल कर दी है।
बॉटम वेयर मतलब जो लेगी होती है और जो हमारे नाइट वेयर के जो लोअर होते हैं वो सब मैंने ऐसे सेट कर दिए हैं। और ये आप बैग देख रहे हैं, इस बैग में मेरे सारे के सारे पार्टी वेयर सूट्स हैं जो कि मेरे कहीं आने जाने में काम आते हैं। और जो नीचे एक बास्केट ये रखी है, इसमें मैंने रैंडम सा सब भर के रख दिया है, मतलब जो एक एक एक्स्ट्रा है जिसमें बहुत ज़्यादा मेरे पास अलग अलग नहीं है, उसके मैं आ, मतलब अलग अलग सेपरेट पार्ट बनाऊँ तो एक एक कुछ है तो वो मैंने रैंडम उस तरह से भर के रख दिया है बस उसमें। और साइड में ये जो आप देख रहे हैं मैंने टी शर्ट्स होती है जो नाइट वेयर, ये टी शर्ट मैंने इस तरह से फोल्ड करके ही रख दी हैं। और इसमें रैंडम सारे मतलब जो कपड़े हैं मेरे वो रख दिए हैं, मतलब बहुत कभी कभी यूज़ होने वाले, जैसे कहते हैं ना कि मैं संडे को कभी कुछ डाल लूँ उस तरह के। और ये मेरी साड़ी हैं दो, ये साड़ी भी ऐसे फोल्ड रहती हैं, इसी पैकेट में रहती हैं। और ये आप देख सकते हैं मेरे हाथ में ये पाउच है, ये गिफ्टेड है, मेरी फ्रेंड ने मुझे गिफ्ट किया था, मैंने इसे एक बार भी यूज़ नहीं किया है। कहते हैं ना किसी की दी हुई चीज़ को यूज़ करने का मन ही नहीं करता, पता नहीं मेरा मेरे साथ तो ऐसा ही है कि हाय कहीं ख़राब ना हो जाए, क्योंकि किसी ने मुझे इतने प्यार से गिफ्ट किया है तो मुझे संभाल के रखना है। तो ये जो मैं ड्रॉअर है इसके अंदर अपने इस तरह की चीज़ें जो हैं रख दूँगी, जैसे ये मेरा पर्स हो गया है और ये एक आप पाउच देख रहे हैं, पाउच मैंने रखा है, इस पाउच में मेरी घड़ी है, वॉच है मेरी। और ये चूड़ियाँ जो होती हैं बैंगल्स, उसे मैंने इस तरह से लगा के रखा है, देखिए बहुत अच्छे से इसमें सेट हो गई हैं सारी चूड़ियाँ ना। तो ये मैं बाहर रख दूँगी जहाँ मेरा मेकअप का सामान रहता है। ये सबसे ऊपर जो मैंने आपको बताया था, सबसे ऊपर ये आ, मेरे पार्टी वेयर सूट्स हैं इसमें सारे, और सारी जो मेरी साड़ी हैं दो तीन उसमें वो हैं। और एक साइड सारे मैंने ये दुपट्टे लगा दिए हैं, बहुत अच्छे से ये दुपट्टे सेट हो चुके हैं यहाँ पे। अब ये एक निकालूंगी तो सारे नहीं गिरेंगे। और ये जो है ये गाउन्स है मेरी दो तीन जो लॉन्ग ड्रेस होती हैं, और इन सब में मैंने एक में जॉर्जेट के, एक में कॉटन के, एक में हैवी थोड़े से उस तरीके के कपड़े लगा दिए हैं। इसमें मेरे सारे बॉटम वियर हैं, चूड़ीदार हैं, मतलब पजामी लेगिंग्स हैं और लोअर्स हैं। ये सब चीज़ें मैंने इसमें सेट कर दिए हैं ताकि एक निकालूं और सारे गिरे ना। और इधर मैंने अपनी टी शर्ट चार पाँच है वो रख दी हैं। बहुत ज़्यादा मैं क्लटर इकट्ठा नहीं करती, मेरे पास बहुत ज़्यादा कपड़ों की वैरायटी नहीं है जैसे कि और फीमेल्स के पास होते हैं, <laughs> बहुत लिमिटेड सा स्टॉक है मेरे पास कपड़ों का। तो चलिए इस वीडियो को यहीं एंड करती हूँ, मिलती हूँ आपसे अपने अगले वीडियो में। अगर आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो वीडियो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर दे देना, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा चैनल को। मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, बाय बाय।